दो दिन पहले तक इसको इतनी खांसी हो रही थी, सर्दी हो रही थी, जब ये कुछ बात कर रही थी मुझे इतना इरिटेशन हो रहा था इससे कि बार बार खांसी हो रही है और इसको मैं कफ सिरप भी दे रही थी फिर भी ये काम नहीं कर रही थी, ठीक नहीं हो रहा था। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे रामबाण नुस्खे के बारे में बताऊंगी जिसका उपयोग मेरी मम्मी ने भी मुझके मेरे ऊपर किया था और जब बच्चे भी अपनी नानी के पास जाते हैं तो मम्मी कभी-कभी वो नुस्खा ज़रूर ट्राई करती है अगर बच्चे को खांसी होती है तो, और ये झटपट ये चीज़ें बिल्कुल दूर हो जाती हैं। और पहले जब हम लोग छोटे थे तो ये चीज़ें बहुत इरिटेटिंग लगती थी कि मम्मी ये हमें क्या खिला रही है, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी रामबाण टिप के बारे में बात करूंगी ना, 98% से लेकर 99.99% तक आपके बच्चे को सिर्फ एक खुराक में गले की खराश, घरघराहट, अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, ये सब कुछ क्लियर आउट होने वाला है। तुमको मैंने कितनी बार पिलाया था, एक बार या दो बार पिलाया था?
एक बार।
एक बार पिलाया था ना, एक बार में बिल्कुल सही हो गया। तो एक बार से ही आप देखिएगा कि आपके बच्चे की जो गले की घरघराहट है वो बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। तो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ गया मेरा होत। <laughs> अच्छा ठीक है, इधर आओ। तुम अभी क्यों बता अनअनाउंस्ड क्यों आ गए? पहले से प्लानिंग बनाते ना, मैं तुम्हें ठीक कर लेती थोड़ा चेहरा तुम्हारा। तो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harshita Verma है और आपका मेरे channel twins my world baby care पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि आप जब भी किसी चीज़ को ट्राई करते हैं बच्चे के ऊपर तो बच्चे की उम्र भी जानना ज़रूरी है। अगर आपका बच्चा एक साल डेढ़ साल से ऊपर है तो आप इस चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है इतनी इंप्रूव हो जाती है जिससे कि आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे बच्चे अभी चार साल प्लस हैं तो इनको मैं आराम से दे सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है या एक साल से छोटा है तो उस टाइम पे बहुत सारी अलग चीज़ें हैं जो कि आपको यूज़ करनी पड़ती है, उसके लिए आप मेरे चैनल पे ज़रूर विजिट करिएगा। तो इनको मैंने क्या दिया है, आपको क्या करना है कि आधी कटोरी आपको देसी घी के लेने हैं। जो शुद्ध देसी घी होती है, जो आपकी गाय गाय की घी जो आप अपने घर में मंगाती हैं या घर में बनाती हैं, आधी कटोरी आपको लेनी है और उसमें दो इंच अदरक का टुकड़ा, या तो आप ग्रेट कर लीजिए या उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए और उसके बाद आपको उस घी को बॉईल करना है। जब अगर आप उसको बॉईल कर लीजिएगा अच्छी तरह से तो उसका सारा का सारा अर्क उस घी के अंदर आ जाएगा और जब ये ठंडा हो जाए, यानी कि हल्का अगर ल्यूक वार्म ही रहे, तभी आप एक छोटी-छोटी चम्मच आप बच्चे को दे सकते हैं। अब इसके फ़ायदे क्या होंगे? गले का खराश तो बिल्कुल दूर होगा ही होगा। जैसे मैंने परी भी आपको बताई कि एक चम्मच में बहुत ज़्यादा असर किया है, छोटी सी चम्मच मैंने दी थी बच्ची को और कल से इसका कुछ भी गला खरखर नहीं कर रहा है, बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रही है, खांसी भी नहीं है। आज दिन भर स्कूल में भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रही है, तो बिल्कुल आराम से आप बच्चे को दे सकते हैं। कोशिश करें कि सुबह और शाम में दे सकते हैं, आप चाहें तो दोपहर में भी दीजिए, लेकिन क्वांटिटी का आपको ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। इसका दूसरा फ़ायदा ये भी है कि अगर आप बच्चे को घी खिलाते हैं तो घी के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं जो कि आपके शरीर में, जो आपके बच्चे के शरीर में पड़ती है। और बच्चे को अगर हार्ड पॉटी आने की समस्या है, जैसे मान लीजिए कि बच्चे को बहुत कड़ी कड़ी पॉटी होती है बहुत दिक्कत होती है स्टूल पास करने में, मेरे इस बेटे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, लेकिन उस टाइम पे भी मैं इसका घी का इस्तेमाल कराती हूँ और पॉटी बिल्कुल क्लियर हो जाती है। तो आप टाइम टू टाइम अपने बच्चे को उनके खाने में ज़रूर घी दिया करिए, हो सके तो डेली बेसिस पे दीजिए। अगर आपका बच्चा खा रहा है तो डेली बेसिस पे हर एक मील पे आपको घी को ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। लेकिन ये रामबाण उपाय अपने अपने बच्चे के साथ बिल्कुल ट्राई करिएगा, ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, सेफ भी है। अगर आपके बच्चे को अदरक से एलर्जी है, जिंजर अगर बच्चे को सूट नहीं करती है वो बात अलग है, लेकिन अगर नॉर्मल केसेस की बात की जाए तो अदरक बच्चे के लिए सही होता है। क्या कर रहे हो? अदरक से कोई नुकसान बिल्कुल नहीं होता है। होपफुली आपको आज की इस वीडियो में काफ़ी सही लगा, बच्ची का भी ओपिनियन आपको मिला, ठीक था ना? वीडियो बनाना अच्छा लगा? वीडियो में आओगी माँ के साथ? ठीक है। होपफुली आज की वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, लाइक का बटन दिखाओ, ऐसे थम दिखाओ, लाइक कर दीजिएगा, ऊपर तुम भी दिखाओ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching twins my world baby care. चलो अब काटो। तो।